कैसे हो भी सभी प्यारे प्यारे बालकों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल teachers adda पे। और बिहार में जो भी भर्ती आई हुई है इसमें छठी से आठवीं, ग्यारहवीं से बारहवीं तक, मतलब नौवीं दसवीं भी, ग्यारहवीं बारहवीं भी और छठी से आठवीं में भी इंग्लिश एक वो सब्जेक्ट है जिसमें वैकेंसीज बहुत भर भर के हैं और इसमें जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स होते हैं जो अप्लाई कर रहे होते हैं वो भी काफ़ी कम होते हैं। तो एक स्ट्रेटेजी पर बात कर लेते हैं। इस वीडियो में आज हम जो देख रहे होंगे वो देख रहे होंगे कि एलिजिबिलिटी क्या है, एग्जाम पैटर्न क्या है, हमें पढ़ना क्या है और छोड़ क्या सकते हैं इस समय पे। तो ये हमारी पूरी आज की जो है इसी के अराउंड चर्चा रहेगी। आप आराम से देखिएगा, पाँच सात मिनट में आपको सारी चीज़ें समझ आ जाएंगी। तो इन चीज़ों को बेहतर समझने के लिए जो है इंग्लिश का दूसरा नाम निधि मैम को बुला लेते हैं। और निधि मैम आज जो है दिवाली के उपलक्ष्य में आप देख भी रहे होंगे कि बढ़िया लग रही है।
Thank you sir. Hello everybody, thank you so much sir. English की हम लोग बात कर रहे थे, वर्ग छः से आठ, नौ से दस और ग्यारह से बारह।
हाँ, तो
इसमें अगर हम uh, वर्ग वाइज भी देखें ना तो भी चार चार हज़ार मतलब के अराउंड हमें वैकेंसी मिल रही है।
चार चार हजार वैकेंसी है और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स उतने भी ज़्यादा नहीं है जितने सोशल साइंस में, जैसे चार हजार पे चालीस हजार हो जाते हैं, चार लाख हो जाते, मैथ साइंस में भी ज़्यादा।
हाँ जी, हाँ, और मैथ साइंस पे भी है,
English as a language subject apply करने वाले बच्चे कम होते हैं।
कम होंगे। हाँ जी,
तो एक बार मैम अगर मैं बात कर लूँ six eight nine tenth eleven twelfth की, तो बीएड डीएलएड यहाँ पे दोनों एक्सपेक्टेड हैं और यहाँ पर बीएड बीएड दोनों चल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है।
हाँ जी, दोनों ही इसमें बिल्कुल सर।
ग्रेजुएशन यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ पोस्ट ग्रेजुएशन, जैसे आपकी ऑनर्स हो तो भी चल जाती है और सब्सिडरी में आपने पढ़ा हो, मतलब कुछ और कर रहे थे और उसमें इंग्लिश दो साल पढ़ लिया या आपका इंग्लिश एज ए सब्जेक्ट वहाँ पे रहा है तो वो चल जाएगा।
तो सर यहाँ पे स्टूडेंट्स का डाउट ये आता है कि मिनिमम कितने साल पढ़ा हो हमने इंग्लिश सब्सिडी,
ये मिनिमम का ना जो चक्कर है वो किसी किसी जगह पे होता है। बिहार में वो कहीं पूरे नोटिफिकेशन में, अगर आप नोटिफिकेशन को भी देखें वहाँ कैसे लिखा हुआ है एक बार हम देख लेते हैं। जैसे ये देखो, ये लिखा हुआ है माध्यमिक विद्यालय के पद हेतु भाषा से संबंधित विषयों में संबंधित भाषा में स्नातक स्तर पर ऑनर्स किया हो या सब्सिडरी विषय के रूप में पढ़ा हो। जैसे इंग्लिश लिटरेचर कहीं पे लिखा हो, इंग्लिश ग्रामर कहीं पे लिखा हो, ऐसे लिखा होता है।
ऐसा कोई डिफाइंड नहीं है कि कितने साल है।
डिफाइंड नहीं है कि कितने साल होना चाहिए, तो ये साल को लेकर ना डरे, वो कहीं कहीं होता है और वहाँ लिखा होता है कि मिनिमम दो साल पढ़ा हो। जैसे यूपी में जब आता है तो वहाँ लिखा होता है, तो ये डरने की ज़रूरत है नहीं।
हाँ जी बिल्कुल
और तो पहला पॉइंट तो ये क्लियर हो गया कि आपने चाहे मेन सब्जेक्ट रहा हो चाहे सब्सिडरी रहा हो, और पोस्ट ग्रेजुएशन में तो एक ही सब्जेक्ट होता है।
ठीक है, इंग्लिश ही होता है।
अच्छा, एक चीज़ और होती है, कई बार क्या होता है ना, इंग्लिश वर्ड नहीं लिखा होता, तो ऐसे लिखा होता है कि रोमांटिक एरा या कुछ इस टाइप से नाम लिखे होते हैं, तो वो इंग्लिश का ही पार्ट है, क्योंकि जब आप पढ़ते हो तो वो यूनिट का भी नाम लिख देते कि सब्जेक्ट कोड आ जाता है।
हाँ जी, सब्जेक्ट कोड का नाम आ जाता है कई बार।
तो डरना मत कि इंग्लिश तो नहीं लिखा मैम, ये लिखा हुआ है। जैसे हिस्ट्री के बजाय ना मैडम ऐसा लिखा होता है दिल्ली मिडीवियल पीरियड, तो वो एंशिएंट पीरियड ऐसे लिखा।
हाँ जी, एंशिएंट पीरियड का। हम्म,
होता है। यहाँ पर स्टेट पेपर वन चाहिए, स्टेट पेपर टू चाहिए, यहाँ पर सीटेट पेपर टू चाहिए। अब नंबर इनमें कितने कितने चाहिए उस पर बहुत सारी वीडियोस पड़ी हुई है, मेरी भी खुद की वीडियोस पे जाके आप देख सकते हैं।
हाँ सर, एक डाउट मतलब वो विमेन का आ रहा था कि वो जेंडर में आएंगे।
वुमेन का क्या है, देखो कहीं पेपर में लिखा नहीं हुआ है, ये लिखा हुआ है सामान्य महिला को पचास परसेंट नंबर होने चाहिए, लेकिन पूरे पेपर में कहीं नहीं लिखा नोटिफिकेशन में कि सामान्य महिला में बिहार की महिलाओं को सामान्य मानेंगे। तो आप भर सकते हैं, कल को कुछ दिक्कत आए कोर्ट केस करके भी अपनी जॉब ले सकते हैं। इस चीज़ को ठीक करना पड़ेगा, गलती माननी पड़ेगी अपनी अगर वो मना करते हैं तो। तो बयासी मार्क्स पर जो है आप वैलिड हो जाएंगे अगर अदर स्टेट वाले। पेपर का जो एग्जाम पैटर्न है, जैसा कि आपने देखा होगा, अभी तक समझा भी होगा, आ, कितने पार्ट्स में डिवाइड हो रहा है मैडम?
सर भाग तीन भाग हैं इस पेपर के। पहला पेपर जो होगा वो लैंग्वेज को जाएगा, दूसरा भाग जो है आपका सामान्य जनरल जो स्टडीज़ है उसमें जाएगा, कॉमन पेपर, और तीसरा पार्ट आपका सब्जेक्ट का जाएगा।
कॉमन पेपर जिसे बोल सकते हैं, हाँ। अच्छा, तो इंग्लिश एक तो मेरी यहाँ आ रही है, जिस बच्चे का इंग्लिश सब्जेक्ट है उसे क्या ये वाली इंग्लिश भी पढ़नी पड़ेगी अलग से कुछ,
हाँ जी सर, बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है इस इंग्लिश पे टाइम वेस्ट करने की, क्योंकि ये तो आम मतलब जो हम रोज़मर्रा की इंग्लिश बोलते हैं ना वो वाली इंग्लिश कोई भी बोल सकता है।
जो कोई भी बोल सकता है, और जो इंग्लिश बैकग्राउंड का है वो भी बोल सकता है, डरने की जरूरत नहीं इसमें। तो जैसे कि भतीजे को इंग्लिश में क्या बोलते हैं उस टाइप के क्वेश्चन है, तो बहुत सिंपल है, कोई ग्रामेटिकल चीज भी नहीं पूछते।
नहीं सर, कुछ नहीं, एक आर्टिकल एक टॉपिक है जहाँ से पांच क्वेश्चन आए थे पिछली बार, और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन इतना सामान्य है, मतलब देखते ही आंसर मिल रहा है। पांच लाइन का रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, पांचों में से हर एक लाइन से एक आंसर मिल रहा है।
बताओ, तो मतलब बहुत आसान है, इसे सिर्फ क्वालिफाई करना है, सिर्फ नौ नंबर वाला बच्चा जो है पास हो जाएगा।
बहुत ईजी, और वो भी टोटल में नौ
टोटल हिंदी भी मिलाकर है उसमें, तो टोटल में नौ नंबर लाने पास हो जाओगे। अब आते हैं मेन वाले सेक्शन की तरफ। मैं आपको इसमें सलाह दूंगा, अगर आपका मैथ स्ट्रोंग है तो रीजनिंग मत पढ़ना, और रीजनिंग स्ट्रोंग है तो मैथ मत पढ़ना, क्योंकि अगर आपकी मैथ्स स्ट्रोंग है तो रीजनिंग अपने आप हो जाएगी, और मैथ स्ट्रोंग नहीं है तो बीस पच्चीस दिन में स्ट्रोंग कर भी नहीं पाओगे। रीजनिंग पर फोकस कर लेना। दूसरा, सबसे पहले इंडियन नेशनल मूवमेंट पढ़ना, इसका सिलेबस का मैं क्वेश्चंस उतने ही है, मतलब चार पांच क्वेश्चन यहां से आ जाएंगे, सिलेबस दस बारह क्लास का है। ज्योग्राफी के बजाय आप कोशिश करेंगे अभी की करंट अफेयर पढ़ने की, अभी की करंट अफेयर, साइंस, साइंस के भी चार पांच सवाल है, और वो साइंस का सिलेबस जो बेसिक साइंस होती है वही है, जनरल साइंस जो डेली लाइफ की साइंस होती है वो है। तो आपको रीजनिंग या मैथ में से कोई एक चुन लेना है, इंडियन नेशनल मूवमेंट, साइंस और करंट अफेयर, इन्हें पढ़ना है। जो पूरा जनरल स्टडीज का पार्ट है ना कि पॉलिटी पूरी पढ़ने की कोशिश करो आप, उस सब का टाइम नहीं है, हमें फोकस करना है
भाग तीन पर। सर इस पे चलने से पहले एक सवाल स्टूडेंट्स का ये आएगा, अगर आपने जो ट्रिक बताई है वो फॉलो करे तो कितने नंबर स्टूडेंट्स लेकर आ सकते हैं अभी बीस पच्चीस दिन में?
भाग तीन पर। आप एक खुद ही एक एस्टिमेट लगाओ, चालीस नंबर का ये पेपर है, इसमें वो सारी चीज़ें हैं जो तुम किसी ना किसी एग्जाम में देते रहते हो। <coughs> हो सकता है केवीएस का एग्जाम दिया हो, कोई तो एग्जाम दिया होगा फिलहाल तीन चार महीनों में, वही सारी बातें हैं। आराम से इसमें बीस नंबर एक एवरेज बच्चा भी ले आता है, और जो बहुत आ, इन तीस दिन में जो इसी में लग जाएगा वो तीस ले आएगा, लेकिन वो बच्चा जो तीस दिन यहाँ देगा ना वो पचास से सत्तर पहुंचा सकता है। मतलब आप यहाँ ज्यादा गेन कर लोगे, यहाँ नहीं कर पाओगे उतना गेन,
मेजोरिटी है और ज़्यादा डिफरेंस आ पाएगा इसमें।
ज्यादा डिफरेंस आ पाएगा, और वो आपका सेगमेंट है उसे आप आराम से कर लोगे। यहाँ बहुत पढ़ के भी पांचों के पांचों सवाल जीएस के कोई कर नहीं सकता है। मान लिया पॉलिटी के क्वेश्चन आने में, राजनीति आना है, मैं बहुत पढ़ लूंगा ना, पांच सवाल आएंगे तो दो कर दूंगा, तीन कर दूंगा, उतने नहीं हो पाती एक्यूरेसी यहाँ पे, सबको पता है यहाँ, लेकिन आप अचीव कर सकते हो।
हाँ जी, बिल्कुल।
अब मैम अगर मैं बात करूँ six eight nine tenth eleven twelfth, क्या ग्रामर आता है या लिटरेचर आता है?
सर अभी जो हमारा पेपर हुआ था, इनफैक्ट बिहार एस्टेट भी जो हुआ था उसमें भी पूरी ग्रामर आई थी टीजीटी में, और जो बीपीएससी का अगस्त में एग्जाम हुआ था उसमें पूरी हंड्रेड परसेंट ग्रामर आई थी,
अच्छा, जो अभी एस्टेट हुआ था उसमें
उसमें भी पूरी ग्रामर आई थी हंड्रेड परसेंट।
पूरी ग्रामर आई थी, तो मतलब लिटरेचर नहीं आती है बिहार के पेपरों में, ये चीज़ क्लियर हो गई। सीटेट का भी हम छठी से आठवीं का पेपर देखें, क्योंकि अभी पेपर हुआ नहीं है, वहां से आइडिया ले तो वहां भी ग्रामर है।
बिल्कुल सर।
नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ में भी एस्टेट हुआ है, वहां पे ग्रामर है, कोई वो है नहीं कि लिटरेचर का कोई क्वेश्चन पूछा गया हो। अब ये जो अस्सी नंबर है इसके सिलेबस को देख लेते हैं। इसमें मैम ग्रामर का पार्ट आपने किया हुआ है, वोकेबलरी किया हुआ है, कॉम्प्रिहेंशन और लिटरेचर, ठीक है।
वोकैबुलरी, हाँ जी।
तो ग्रामर वाले पार्ट में
सर अगर मैं ग्रामर वाले पार्ट को थोड़ा सा एक्सप्लेन करूँ तो फोर्टी परसेंट स्टूडेंट्स को ग्रामर में वेटेज देनी है। आप ये देखो, ये जो पार्ट्स ऑफ स्पीच टॉपिक है ना, अगर दस से ग्यारह दिन स्टूडेंट ने इसको बैठकर पढ़ लिया तो पंद्रह से बीस नंबर उसके आ गए हैं यहीं पे, जो कि बहुत बड़ा डिफरेंस लेकर आता है।
अच्छा, इससे क्वेश्चन कितने आए थे मैडम पिछली बार?
सर जैसे पार्ट्स ऑफ स्पीच है ना, कुछ एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं, कुछ थियोरेटिकल।
मतलब ग्रामर से टोटल
ग्रामर से हम मान सकते हैं कि फोर्टी परसेंट क्वेश्चन यहीं से मिलेंगे, फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट।
तो मतलब लगा लेते हैं कि पैंतीस सवाल लगभग, थर्टी फाइव।
हाँ जी बिल्कुल।
और कितने बच्चा अगर अब भी पच्चीस दिन पढ़े तो कितना स्कोर कर सकता है?
सर अगर वो अभी भी पढ़ने लगेगा ना, बेसिकली उसको अपने सिटिंग आवर्स बढ़ाने पड़ेंगे। जैसे एक दिन में एक टॉपिक अब कंप्लीट करना है तो उसकी पंद्रह नंबर की तैयारी सीधा हो जाएगी पार्ट्स ऑफ स्पीच की।
हम्म। अच्छा, नो टॉपिक है ये, तो डेली एक टॉपिक कर सकता है, सारे टॉपिक डेढ़ डेढ़ दो दो घंटे के, तो कितने पच्चीस पच्चीस प्लस कर सकता है कोई भी स्टूडेंट इजीली।
हाँ, डेली एक टॉपिक अच्छे से कर ले वो। बिल्कुल सर। पच्चीस, हाँ जी,
अच्छा, क्या ये अगर मान लिया मैं दो चीजें भर रहा हूँ मैम, मैं सिक्स टू एट्थ भी भर रहा हूँ, नाइन टेंथ भी भर रहा हूँ, क्या मुझे अलग अलग पढ़ना है इनके लिए?
इजीली कर जाएगा। हाँ जी सर, थियोरी वाला जो पार्ट है वो पूरा सेम रहेगा, बस जो इन डेप्थ है क्वेश्चन का पूछने का जो इंटेंट है ना वो चेंज हो सकता है। पर इस बार आ, ये भी देखा गया है क्योंकि लास्ट टाइम पेपर बहुत टफ आया था, तो इसको इस बार थोड़ा सा मॉडरेशन में लेकर आएंगे पेपर को, तो बहुत टफ रेलेवेंट बनाएंगे।
मतलब रेलेवेंट बनाएंगे ये बोला गया।
हाँ जी।
अच्छा, वो क्या मैम
वोकैबुलरी की अगर हम बात करें तो इसका सिलेबस बहुत अनडिफाइंड होता है, पर जो हमारे प्रीवियस ईयर पेपर्स रहे हैं और टीचिंग एग्जाम के जो रहे हैं उसको लेकर के हम रेपिटेटिव वर्ड्स देखेंगे।
ज्यादातर वही आते हैं।
तो जैसे आपका सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स हो गया, one word substitution, idioms and phrases, ये वाले टॉपिक को हम एक ही मान लेते हैं।
इसमें स्कोर करना ये भी जीएस की तरह ही होता है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट स्कोर करना बहुत मुश्किल है।
हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन प्रीवियस ईयर करके आप चांसेस बढ़ा सकते इससे पिछली बार कितने क्वेश्चन आए थे मैम?
चांसेस बढ़ा देंगे। और आ, सर यहाँ से पंद्रह से बीस क्वेश्चंस आए थे, मतलब दोनों मिला करके इस वो हाँ ये वोकैबुलरी यहाँ पर भी काम आएगी, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में भी यहाँ पर भी कुछ वर्ड्स पूछे जाते हैं।
तो लगभग अट्ठारह मान लें। अच्छा ठीक है।
कॉम्प्रिहेंशन काफ़ी लेंदी आया था, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट था।
नहीं, इसमें अट्ठारह में से कितना, बारह के आसपास, दस से बारह
कर सकते हैं, आराम से कर सकते हैं स्कोर दस से बारह।
जो अभी प्रीवियस ईयर बेस्ड जो कर सकता है।
प्रीवियस ईयर बेस्ड है।
नए क्वेश्चन तो मेरे हिसाब से पांच छह मुश्किल से बनते होंगे, बिल्कुल नया तो कोई ऐसा तो कुछ होता नहीं कि ये जो लोग कहते हैं हिंदू पढ़ो ये करो वहां की ईडियम, उतना नहीं जाएंगे।
नहीं सर, नहीं बनेंगे वो, नई क्वेश्चन कोई चांस नहीं है। हाँ जी, हम हम लेकिन एसएससी को पेपर को थोड़ा बेस मान के चल सकते हैं, तो उसका एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के काफ़ी सारे क्वेश्चंस उसके रिपीटेटिव थे।
ठीक, अच्छा, कॉम्प्रिहेंशन में
कॉम्प्रिहेंशन की बात करें तो जैसे पीजीटी के पेपर में तीन से चार पैसेज थे, टीजीटी के पेपर में एक ही पैसेज था, पर वो बहुत लेंदी था। तो हम मान के चलेंगे कि हमारा जो भी स्टिपुलेटेड टाइम होगा सत्ताईस से तीस नंबर का हमसे पैसेज पूछा जाएगा,
ठीक है, उसमें कुछ क्वेश्चन हो सकता है वोकैब बेस्ड हो, कुछ ग्रामर बेस्ड हो, तो हम मान के चल लेते हैं कि पच्चीस सवाल है अभी के लिए।
ये आप मान के चलो। वोकैबुलरी के हो, हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल, हाँ जी
तो अनसीन इसमें कॉम्प्रिहेंशन में मुझे लगता है कि अगर ग्रामेटिकल पार्ट को छोड़ दे या वोकैब पार्ट को छोड़ दे, बाकी में तो हंड्रेड परसेंट स्कोर कर सकता है आदमी।
बिल्कुल, क्योंकि वो तो पैसेज में देखकर ही आपको आंसर मिल जाएगा।
पैसेज में पता हुआ है, कॉन्टेक्स्ट समझना पड़ेगा आपको सारी चीजें।
बिल्कुल,
तो यहाँ में मुझे लगता है बीस तो एटलीस्ट स्कोर करना चाहिए स्टूडेंट।
हाँ जी। अब इनमें स्ट्रैटेजी क्या रहती है, इसमें आपको चाहिए अंडरस्टैंडिंग, और इसमें श्योर शॉर्ट है, जो टॉपिक पढ़ेंगे वहां से सवाल आएगा ही आएगा, हर टीचिंग एग्जाम में आता है।
आएगा ये
इसमें आपको चाहिए प्रैक्टिस, ज़्यादा से ज़्यादा वर्ड्स और रिटेन करना है।
रिटेन करना है दस पंद्रह दिन जो पढ़ रहे हैं उसको फोटो से किसी चीज से रिलेट करके डेली लाइफ में यूज करके सब याद।
हाँ जी, हाँ, और इनफाइनाइट नहीं बनाना इसका सिलेबस, ये मान के चलना है।
हाँ, कि प्रीवियस ईयर पे के इर्द गिर्द घुमाना है कि सिनोनिम पढ़ रहे हैं तो वही तीन सौ चार सौ सिनोनिम जो पूछे जाते हैं लगभग उन्हीं में से एंटोनिम, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन सौ डेढ़ सौ के आसपास जो मेन है, इडियम एंड फ्रेजेस डेढ़ सौ दो सौ में तो मुझे लग रहा है बहुत हद हो जाएगी।
बिल्कुल सर, मेन है वो पढ़ लो। बिल्कुल सर, हद हो जाएगी। हम्म,
और ये phrasal verbs, prepositional phrases, spelling errors और मिसलेनियस, ये सारी
हाँ जी, ये सारी चीज़ें हैं।
चीजें। ये उम्मीद इसकी पिछली बार अभी तक तो कभी आया नहीं है, लेकिन हम कोशिश करेंगे अपने बैचेस में जो है एनसीईआरटी एससीईआरटी की समरी भी दे।
हाँ जी, तो सर जैसे नाइन टेंथ और इलेवन ट्वेल्थ में लिटरेचर करवा रहे हैं Kartik sir cover, six to eight में कोई अश्योरेंस नहीं है कि पेपर आएगा, क्योंकि अभी तक हम हंड्रेड परसेंट ही ग्रामर एक्सपेक्ट कर रहे हैं, कभी नहीं आया।
नहीं, नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ में कभी नहीं आया तो सिक्स टू एट में तो कभी नहीं आएगा।
हाँ जी बिल्कुल।
चलिए खैर, अब ये मैम लास्ट आपने लिखा हुआ है हाउ, कैसे हो सकता है, इसका जवाब मैं दूं?
हाँ जी बताइए सर।
इसके लिए जुड़ना पड़ेगा आपको मैडम के साथ, मैम के बैचेज में आखिरी के बीस पच्चीस दिन में।
<laughs>
अगर आप चाहते हो कि तैयारी बिल्कुल वो वैसी तैयारी रहे कि आपको आइडिया रहे, तो आप जा सकते हैं मैम के बैच में एनरोल कर सकते हैं। अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन वेबसाइट पर ये बैच है। बिहार शिक्षक भर्ती two point zero English six to eight batch है, नाइन टेंथ है, इलेवन ट्वेल्थ है, जिस भी बैच में आप जुड़ना चाहे जुड़ सकते हैं। और एक ही बैच ले लेना, कोई भी इलेवन ट्वेल्थ नाइन टेंथ या सिक्स टू एट, कोई भी एक ले लो, वो सारी तैयारी करवा देगा, अलग अलग कुछ करने की जरूरत नहीं है।
कोई भी एक ले लेना। हाँ जी, इस टाइम पर
इन बैचेज में जनरल पेपर की भी क्लासेस हैं। अभी जो मैंने पार्ट बताया जनरल पेपर से सिर्फ वो पढ़ने। वाई क्या मैम डिस्काउंट कैसे मिलेगा बच्चों को दिवाली पे?
सर कोड है एक वाई फोर फोर नाइन, वो यूज़ कर सकते हैं स्टूडेंट,
वाई फोर फोर नाइन आप यूज़ कर सकते हैं। तो सोलह सौ रुपये के आसपास ही आपको पड़ेगा और आपको जो है एक साल तक अगली जो अगस्त में वैकेंसी आएगी ना उसमें भी काम आ जाएगा।
उसमें भी काम आ जाएगा ये।
पूरी इन डेप्थ आप इसे आराम से पढ़ सकते हैं। एक साल की वैलिडिटी है। खरीदने में कोई, ये तो कोड है जो अप्लाई करना है, Y four four nine V I P number है, बिल्कुल मैडम ने लिया हुआ है। अगर कुछ डाउट आता है, कुछ कंफ्यूजन आता है तो हमारा नंबर भी है ऑफिस का, आप इस पे फ़ोन करके भी पूछ सकते हैं। बैचेज रिलेटेड कोई आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी तो। अलविदा और बेस्ट ऑफ लक बोल दे मैम।
ऑल द बेस्ट. और ये दिवाली नौकरी वाली स्ट्रैटेजी आपको बना करके चलनी है, तभी जो है हम टीचर बनेंगे अब अगले साल तक, है ना।
हाँ, अगले जनवरी फरवरी में मानो कि ज्वाइनिंग होगी, आ गया अगला साल।
अभी मतलब <laughs> आ गया अगला साल। Thank you.
ठीक है, तो बाय बाय, टेक केयर।